असलाम आलेकूम गाइस आज देखिए हम चिकन की बिरियानी बना रहे हैं देखिए इतेली गरम हो चुका है इसमें दालेंगे पन प्यास देखिए जोटना दालेंगे पन प्यास अच्छे से पर लेंगे पाता नहीं पड़ेगी अच्छे से अच्छे से जोटना आज देखिए हम बना रहे हैं चिकन मिरियानी देखिए चिकन है यह वासमती चामल है यह प्यास है एक ओधी मिर्पतीना है इसमें घी दही निम्बू का पेस्ट यह हरी मिर्ची का पेस्ट यह पूरा मसाला है यह खड़ा मसाला यह बताएंगे देखी जाना कर तो है दो फेस्त इसे की तेरा बार भी तो मैसाला यह ज़्यक्त का गहाणा यह बूध़ा है यह खड़ा स्ट यह तो जो और अब दालूंगी मैस में इन्हाइद दालूंगी एक चमच नमक दालूंगी 2 चमच आप जाल दाले ना लेंगे हल्दी देखिए हल्दी थोड़ी से दालें एक चंचे हल्दी दालें फिर इसमें गरम मसला दालेंगे देखिए कर्णों लेखिए देंगे दालेंगे शेखिए ले से ले में धिया। देखिए यार स्क्षित अवर रूँ चाच्छ कर दो देखिए हल्दी धेखिए स्क्षित स्कुरिया क् अधिए पर इसमें डालेंगे लाल मिर्ची दो चमन दाने हैं देखिए गजिसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब इसको इसमें हरी मिर्ची पी डालेंगे इसमें कच्छी प्यास भी डालेंगे पर दहीं भी गही डालेंगे देखिए गही है गही इसको अच्छे से मिक्स करेंगे इसको तुक निबू दालेंगे दो निबू का रहता है देखिए गजिसको पुछ को तुमें की पदीणा री मिर्ची पिर दाहीं भी डालेंगे इसमें मिक्स कर लेंगे इसको आफिए प्यासी कर लेंगे गीवेज को पीर आलेंगे पैस को पॉरियसिक अपनकालेना जी प्यास तले जाना जीवे नीज धनीज दनीज आलेज पुुरर जीरा पुरर गरम मसाला बॉड़त गरम करेंगे निसकच्रण प्रेस, करम तेल दालेंगे प्रेस ये तेल हें प्रेस तलिवी तलेवा तेल हे हरे धिशने डाल दाल देंगे यॵ कि इसकच्रण से कर लेंगे अपंगो किसको बेंगे रहाँ किसको बेंगे रहाँ किसको अपने को आदा घंटे के लिए मैं रखने के लिए रखना गोश्ट को अपने अपने अच्छे से रड़ी हो चुकी है देखिए इस अच्छे से हो चुकी है इस पाजे खंटे के लिए मैरीनेट होने के लिए रखेंगे अपन देखिए पानी चामल के लिए इसमें दालेंगे पुरे मसाले देखिए गोथे में पूदी ना अरे मर्ची देखिए देखिए इसमें नमक भी दालेंगे, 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 देखिए इसमें चामल को दोके ले लूँगी, देखिए हमारा दन आचुका है, हम जब जामन को बाशिकता है देखिए यह आटा है उसको शैडों से लगाने के लिए यह सुप मसाला ले लिया है यह आटे में दाल लूंगी आटे को भी दालूंगी देखिए इसमें गरम मसाला है धनिया पूडर है जेरा पूडर है नमक यह पूरा मसाला आटे में दाल लूंगी देखिए इसको दालके अच्छे से मिक्स कर लूंगी आटे को भी दालूंगी आटे को भी दालूंगी इसको लगाने के वस्ते हैं देखिए इसमारा आटा तयार हो चुका है बिर्याने को लगाने के लिए देखिए जिदर आटा भी हमारा बन चुका है इसको लगाने के लिए देखिए दर चावान भी बन चुका है हमारे अब अखने में दाल दो दिने जावाँ यह गान घार गान के लिए देखिए इसमें दाने के अप़ तार्ब। देखिए इसमें दालेंगे चावन देखिए गज़ा पूले चावन अटके हैं इसमें दालेंगे पन दलें भी प्यास पिल कोध मिर्पदीना देखिए गज़ा पूलेंगे घी गी भी दलना गज़ा पूलेंगे चावन देखिए गज़ा फिर तेल भी दालेंगे इसमें घी भी दालेंगे तेल भी दालना देना आई देखिए गज़ा प्रूट कलर भी दलना आई आटा लगा लेंगे श्याडूँ से देखिए गज़ा पन दम पर एक आठा लगा लेंगे देखिए अच्छा लगा लिया है आता हमने लगा है अब हारी रड़ी हो चुकिए है अपन पर दिंगे अपन पंद्रा मिनेट के लिए इसे एक है बिस्मिल्ला रह्मान रहें इसको दम पर रखें तरिया निए देखिए गैस हमारी बिर्याने हो चुकी सपन देखिए है देखिए गैस पंद्रा मिनेट हो चुके है हमारी बिर्याने को पंचक कर लेंगे माशाला हमारी बिर्याने अच्छे से रड़े हो चुकी है देखिए अशाला आखिए देखिए माशाला अच्छे से हो चुकी है उसजितिा है। इसे माषपने चाहे हैं, परकैस्ट दूइए दॉधाइए लिच्छरत कमेड़ी, इक ईन्हेयो कास्त है। उसा है आजिसे के बिरियोशेशों कने संगते के लिए आप्सीतिकृशंक मेरा खुलंगा।